स्वागत है आप सभी का स्टैटिक जीके में। आज हम बात कर रहे हैं Rajasthan patwari भर्ती परीक्षा को लेकर के। आपको पता होगा कि आपका जो अब पेपर होने वाला था जनवरी में, वो अब रद्द हो चुका है, कैंसिल हो चुके हैं। तो क्या सचमुच आपका पेपर अप्रैल में हो सकता है? बिल्कुल, मुझे एक ऑथेंटिक न्यूज मिली है, वो आपको मैं बता रहा हूं, जिसके बिहाफ पे मैं ये कह सकता हूं कि आपके पेपर अब अप्रैल में हो सकते हैं या फिर मार्च के एंड में हो सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा, हर एक इंफॉर्मेशन में आपको बहुत ही सटीक जानकारी आपको दूंगा, ठीक है। सबसे पहले तो आप ये देखो, ये दैनिक भास्कर की न्यूज यहां पर है। यहां पर तो पूरी बकवास लिखी पड़ी है कि 2019 के प्रस्तावित एग्जाम यहां पर थे, शेड्यूल आपके 6 फेज में होने वाले थे, ये सारी डेटें लिखी हुई हैं। 10, 17, 24 जनवरी को आपका पेपर होने वाला था, इतने पदों के लिए पेपर थे, 13 लाख जो है फॉर्म भरे गए थे और इसके लिए आवेदन 2019 में भरे गए थे। ये सारी चीजें यहां पर लिखी हुई हैं। लेकिन अब जो मेन चीज है ना, वो मैं बात कर रहा हूं कि पेपर आपका फाइनली कैंसिल क्यों हुआ है और आपका पेपर अप्रैल में क्यों होगा, इस बात को मैं क्यों कह रहा हूं। देखो, जो सबसे बड़ा रीजन यहां बताया जा रहा है वो है रेलवे की परीक्षा। आपको पता होगा कि एनटीपीसी का एग्जाम इस समय यहां पर चलना स्टार्ट हो गया है, 28 तारीख से चल रहा है लगातार, और यहां पर पहले फेज का जो पेपर है वो आपका 13 तारीख तक होगा, यानी 13 जनवरी तक होगा। सेकेंड फेज के पेपर की भी डेट आ चुकी है जो कि 16 जनवरी से लेकर के और मुझे लग रहा है कि 30 तारीख तक होने वाले हैं। इसी तरीके से आपका जो पेपर है ना वो मार्च तक जाएगा, ठीक है। आगे पढ़ते हैं इसमें लिखा क्या है। देखिए, सबसे पहले लिखा है परीक्षा स्थगित करने के कारण रेलवे भर्ती बोर्ड एनटीपीसी का एग्जाम भी माना जा रहा है, जैसा मैंने अभी आपको बताया। इस परीक्षा के चरण में 13 जनवरी तक होने हैं। जो प्रथम चरण था ना वो 13 जनवरी तक था, ठीक है। अभी कल या परसों एक न्यूज आई है, रेलवे एनटीपीसी के वेबसाइट पे आ गई है, वहां पर लिखा हुआ है कि भाई जो सेकंड फेज था ना वो उसका भी डेट आ गया है, जो कि 16 जनवरी से 30 जनवरी तक चलेंगे और उसमें 27 लाख परीक्षार्थी जो है पेपर देंगे। देखो, ये जो एग्जाम है ना रेलवे का, ये सेंट्रल लेवल का एग्जाम है, तो यहां पर हर एक स्टेट के बच्चों ने फॉर्म भर रखा है, ठीक है। यहां पर एक कोई पर्टिकुलर स्टेट के बच्चे होते तो वहां पर आपका जो पेपर था ना वो टल नहीं सकता था, आपका पेपर patwari का एग्जाम होता। लेकिन यहां पर ये सेंट्रल लेवल का एग्जाम है, तो इसीलिए जो पेपर है आपका वो टल गया है। और ये पेपर पूरा मैं आपसे कह रहा हूं कि ये एनटीपीसी का जो एग्जाम है ये आपका होली के आसपास तक चलेगा और होली आपका मार्च में पड़ रहा है, मार्च मिड में पड़ सकता है या फिर लास्ट में। तो जब तक ये एनटीपीसी का एग्जाम आपका खत्म नहीं होगा ना, तब तक आपका ये patwari का एग्जाम फिर से नहीं हो सकता है, ठीक है। इन the rarest case हो सकता है कि डेट आ जाए, बट जो यहां पर सूत्रों के हवाले से खबर है, ये दैनिक भास्कर की न्यूज में आपको दिखा रहा हूं, इस न्यूज के हिसाब से जो माना जा रहा है कि अगर आपका ये पेपर जो है एनटीपीसी एग्जाम की वजह से टला है तो भाई तो एनटीपीसी का जो एग्जाम है वो तो भाई जन्म पूरा मार्च तक चलेगा, ठीक है। तो आपके जो एग्जाम बन रहे हैं अब होने की पूरी उम्मीद यहां पर लगाई जा रही है कि अप्रैल मंथ में आपके पेपर यहां पर होंगे, ठीक है। तो जितनी इंफॉर्मेशन मुझे पता थी, ऑथेंटिक न्यूज मैंने आप सभी को दी है।
आई होप कि आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी, तो एक बार शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी ये न्यूज़ पता चल सके। और वीडियो थोड़ी सी पसंद आई है तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब बटन पे प्रेस करके बेल आइकन जरूर ऑन करिएगा। Thank you so much for watching this video. Keep smiling, stay home, stay safe.